अमस्कार दोस्तो स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल बीग नूजुत में दोस्तो कि आप जानते हैं आज के दिन ही नागालेंड बना था भारत का सोरवा राज तो चलिए जानते हैं इसके बारे में देलचैस्प बाते हैं तो दोस्तो आज के दिन नागालेंड भारत का सोरवा राजी बना था 30 नोवंबर 1964 को नागालेंड को भारत के सोरवे राजी के रूप में मन्यता मिलने की गोशना हुई थी जबकि 1 दिसमबर 1964 को अधिकारिक रूप से इस मन्यता मिल गई नागालेंड उत्तरपूर्व राजों में से एक है इन्हें राजों को सेवन सिस्टर भी कहा जाता है तो आईए जानते हैं नागालेंड से जूरी दिलचस्प बाते नागालेंड जो है नागालेंड एक से दस दिसमबर के बीच हॉर्णिवल फेस्टिवल मनाय जाता है जिसमें नागालेंड के संस्कृति देखने को मिलती है तरह तरह के नागा पकवान लोक निरित और कहानिया इस फेस्टिवल का खास हिस्सा है और वहीं दूसरी बात है जो है दिलचस्प ओ यह है कि दुनिया के सबसे तीखी मिर्च नागालेंड की दिन है भूट जो लोकिये दुनिया के सबसे तीखी मिर्च है इसका नाम गिनिज बुक वाप रिकॉर्ड में भी दर्ज हो चुका है वहीं तीसरी जो दिलचस्प बाते हैं ओ यह है कि नागालेंड में 88 प्रसेंट अबादी इसाई धर्म को मानने वाली है और वहीं जो चौथी बात है दिलचस्प ओ यह है कि नागालेंड के गठन यानि अनुस्त चौण सट से जहां अभी तक कोई महिला बिधायक नहीं बनी है वहीं राजनीतिक में भी महिलाओं का युगदन न केहीं बड़ाबड है और वहीं जो बाचवी इनकी दिलचस्प बाते हैं वो यह है कि नागालेंड में रहने के लिए आपको सरकार से इनर लाइन परमिट लेना परेगा किसी भी बाहरी ब्यक्तिकों यहां की प्रोपर्टी खड़िदने की इजाज़त नहीं है आप यहां अस्थाई रूप से नहीं रह सकते हैं वहीं जो चटी बात है दिलचस्प वो यह है कि नागालेंड में ऐसे कई जानवरों को खाया जाता है जो अन राजियों में आमतर पर नहीं खाया जाता है यहां कुत्ते का मीट भी खाया जाता है वहीं साथवी जो दिलचस्प बाते हैं वो यह है कि नागालेंड में सौच से ज़्यादा जंजातियों के लोग रहते हैं जिनके संस्क्रीटियों और माननेता हैं अलग-अलग है वही जो आठवी दिल्चस्प बाते हैं वो यह है कि नागा लेंड में 15 से ज्यादा भासा हैं बोली जाते है यह हैं इंगलिस को ओफिसियल भासा माना जाता है तो दोस्तों कैसा लगा आपको न्यूज अगर न्यूज अच्छा लगा हो तो लाइक करें कोई भी सवाल या सुजा हो तो कॉमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ